हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके Aspirants में। एंड अभी फ़िलहाल हम यूपीएससी से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखेंगे जो कि रिलेटेड है POCSO Act से। POCSO Act सबको पता है होगा कि protection of child and sexual offence होता है। ओके, यानी कि बच्चों को सेक्सुअल ऑफेंस से बचाने के लिए ये एक्ट लाया गया था और इससे प्रभावित हो रही है ये toda जनजाति। toda जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? ये nilgiri जो कि स्थित है आपका तमिलनाडु में, वहाँ पे ये toda जनजाति रहती है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मैं कह सकता हूँ कि मैचिंग में भी अक्सर पूछा जाता है कि कौन सी जनजाति कहाँ से बिलोंग करती है। तो toda ध्यान रखिएगा कि nilgiri बायोस्फीयर रिजर्व या फिर nilgiri पर्वत जो है वहाँ से संबंधित है, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। अब ये जो आदिवासी जनजातियाँ हैं इनको कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉ के लिए, यानी कि जो भी भारत में देखिए कानून बनते हैं उनसे अगर समस्या किसी को होती है तो उसी को कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉ बोलते हैं, यानी कानून से उनका टकराव, इसी को कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉ कहते हैं। Protection of child from sexual offence, इससे बचाना है। अब toda जनजाति की समस्या क्या है? देखिए होता क्या है कि जनजातियों में हम अक्सर देखते हैं कि जो विवाह होता है वो कभी-कभी 18 से कम उम्र में ही हो जाता है। यहाँ पे मेन मैटर हो जाता है लड़कियों का, ध्यान रखिएगा जो भी गर्ल्स हैं खासकर उनके लिए ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। अब यहाँ पे एक आदिवासी के बारे में बताया गया है जो कि काल्पनिक रूप से उसका नाम बदल दिया गया था, हिंदू में प्रकाशित किया गया था, तो समझ सकते हैं कितना इम्पोर्टेंट हो सकता है ये। अभी मैटर क्या हुआ था कि देखिए एक लड़का है जिसका जिसकी उम्र करीब 19 या 20 साल की है, जो कि 18 से ज़्यादा के उम्र का है। अब उसका क्या है कि देखिए उसका एक उसकी एक गर्लफ्रेंड है, ठीक है। अब यहाँ पे जनजातियों में इस प्रकार की चीज़ें होती हैं कि शादी से पहले ही जो रिलेशनशिप होते हैं वो बनाए जाते हैं, तो ऐसा ही यहाँ पे देखने को पाया गया है। अब देखिए दोनों के भी शारीरिक संबंध हुआ है, जो कि लड़की जो है वो मात्र सत्रह साल की है, अब वो प्रेग्नेंट है और यहाँ पे मैटर पहुँच गया है पुलिस, और पुलिस के बाद क्या पहुँच गया है, जो भी एनजीओ के लोग हैं जो कि प्रोटेक्शन करते हैं बच्चों के लिए। अब यहाँ पे मैटर ये हो गया है कि ये जो लड़का है ये 18 से अधिक उम्र का है, अब इस पे लगा दिया गया है POCSO Act. अब POCSO Act लगने की वजह से होगा क्या, देखिए इसको अब हो सकता है 25 साल, मैक्सिमम 25 साल तक का जेल हो सकता है। अब इसी से इसको बचाना है, जबकि ये चीज़ें इन जनजातियों में नेचुरल है। अब toda जनजाति के बारे में बात करें तो ये तमिलनाडु में पाए जाते हैं और करीब इनकी संख्या इस समय 2011 की जनसंख्या जनगणना की माने तो करीब 2000 के आसपास इनकी जनसंख्या है। अब इसी एक्ट की वजह से प्रॉब्लम हो गई है। अब ये एक्ट देखिए सिर्फ toda जनजाति को ही नहीं, बहुत सारी भारत में जनजातियां हैं जिनको समस्या उत्पन्न हो रही है इस एक्ट की वजह से। अब बहुत सारी जनजातियां हैं जहां पे चाइल्ड मैरिज होते हैं, तो यहाँ पे इस एक्ट को बनाते समय जो हमारे लॉ मेकर है खासकर, उनको ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा जो सिविल सर्वेंट हैं जो कि नियम और कानून बनाने में उनकी सहायता करते हैं। देखिए, नेता जो होते हैं उनके लिए कोई मतलब कि पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई क्राइटेरिया नहीं है। कोई भी नेता बन सकता है, कोई भी संसद में जा सकता है, राष्ट्रपति बन सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है। लेकिन खासकर वो लोग जो कम से कम पढ़े लिखे हुए हैं, सिविल सर्विस से आ रहे हैं और कानून बनाने में उनकी सहायता करते हैं, कम से कम उनको ये सब चीज़ें ध्यान देनी चाहिए कि कौन से नियम कानून कहाँ पे समस्या उत्पन्न कर सकते हैं। तो जनजातियाँ खासकर जो भारत में हैं उनको इस एक्ट की वजह से कितनी समस्या होगी ये उनको ध्यान रखना चाहिए था। एक और उदाहरण मैं आपको सामने पोस्ट करना चाहूँगा कि जो लिक्वर मेकिंग की समस्या है। अब देखिए, बहुत सारी जनजातियाँ हैं जो खुद का अपना शराब बनाती हैं, चावल से बनाती हैं, महुआ होता है उससे बनाती हैं। इसके अलावा अलग-अलग तरह की चीज़ें होती हैं जिससे शराब बनाया जाता है। अब क्या होता है, मान लीजिए गुजरात में कुछ जनजातियाँ हैं जो शराब बनाती हैं, गुजरात में शराब बैन हो गया है। अब क्या होगा कि ये तो उनका मूल है ना, मूल चीज़ें हैं शराब बनाना उनका। उनके यहाँ सब लोग शराब पीते हैं, बे छोटे बच्चे हों, बड़े उम्र के बच्चे हों, <clears throat> लोग हों, महिलाएँ हों, सभी जब शराब का सेवन करते हैं, उनका एथनिक चीज़ है, तो यहाँ पे बैन लगा के आप उनको भी प्रभावित करते हैं। अब जनजातियों को हम अक्सर मानते हैं कि ये पुरानी जातियाँ हैं। सबसे बेकार चीज़ देखिए, एक भारत में हम देखने को पाते हैं, जो जनजातियाँ होती हैं उनको अक्सर हम पुराना, पुराने लोग मानते हैं या प्रिमिटिव मानते हैं कि वो बहुत ही पुराने किस्म के लोग हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, उनको आदिवासी कहने से अच्छा है कि आप उसके लिए एक अलग शब्द का यूज करिए जिसका नाम है मूलवासी। ओके, मूलवासी शब्द का यूज करेंगे तो ध्यान रखिएगा इसके बहुत ही अच्छे बने फायदे हैं। मूलवासी मतलब कि जिन्होंने अपना कल्चर बदला नहीं, यानी कि वेस्टर्नाइजेशन या फिर ग्लोबलाइजेशन का प्रभाव उनके ऊपर नहीं हुआ। जबकि हम अन्य जगहों पे अगर देखते हैं, जैसे कि अर्बन एरिया हो गया या फिर रूरल एरिया हो गया जो कि आदिवासी लोग नहीं हैं, तो वहाँ पे वेस्टर्नाइजेशन या फिर अर्बनाइजेशन का काफ़ी प्रभाव पड़ा है। हिंदी में कहूँ तो पश्चिमीकरण या फिर आधुनिकीकरण या फिर ग्लोबलाइजेशन जो होता है, भूमंडलीकरण, उसका काफ़ी प्रभाव पड़ा है। लेकिन जो मूलवासी हैं, जो अभी भी जंगल में रहते हैं, अपने पुराने वही कंदमूल खाते हैं, शिकार करते हैं, उन्होंने अपना तरीका नहीं बदला।
लेकिन हम क्या करते हैं, आधुनिक रूप से नए कानून बनाते हैं और उन्हीं कानूनों में उनको भी शामिल कर देते हैं जिनका इससे कोई लेना देना नहीं, जो आज तक सिर्फ जंगलों में रहें, कभी स्कूल नहीं गए, जिनके पास अभी तक बिजली नहीं है, कोई आधुनिक शिक्षा नहीं है, उनको भी हम अपने नए कानूनों से जोड़ देते हैं और उनके ऊपर बाध्य कर देते हैं। तो देखिए, कानून होना आवश्यक है लेकिन अनिवार्य नहीं होना चाहिए सभी के ऊपर, खासकर खासकर ऐसे लोग जो कि प्रिमिटिव हैं या फिर मूलवासी हैं, उनको इस कानून से थोड़ा अलग रखना चाहिए। nilgiri देखिए दक्षिण में स्थित है और ये toda जनजाति जो है वो देखिए, ये जो चार स्टेट हैं यहाँ के दक्षिण में, जहाँ की मूल भाषा अगर हम बात करें तो तेलुगु, तमिल, मलयालम और कन्नड़ है, इन्हीं को हम द्रविड़ियन बोलते हैं। ओके, तो ये जो जनजाति है वो भी द्रविड़ियन जनजाति से ही संबंधित है। अब यहाँ पे हुआ क्या है कि एक तो देखिए ये ग्रामीण इलाकों में रहते हैं, ओके, और इस प्रकार के घर बना के रहते हैं, ना बिजली है यहाँ पे ना कोई चीज़ है। जंगल में देखिए बिजली पहुँचाना भी नुकसान का काम हो सकता है, क्योंकि बिजली के खंभे होंगे, शॉर्ट सर्किट होगा तो जंगलों में आग लगने की बहुत ज़्यादा समस्या होती है। तो हम उनको आधुनिक चीज़ें उपलब्ध करा सकते हैं, जैसे कि सोलर लाइट हो गया, सोलर डोम हो गया, इन सब चीज़ों से उनको हम ऊर्जा के संसाधन प्रदान कर सकते हैं। <coughs> सॉरी। अब देखिए मेन प्रॉब्लम कहाँ पे आ जाती है। देखिए अगर कानून इस प्रकार के बने हुए हैं जिससे आदिवासियों को समस्या होती है, तो बचाने का एक उपाय क्या हो सकता है कि जो भी सिविल सर्वेंट हैं, यानी कि अगर हम देखें तो अगर मान लीजिए एक जज है, ठीक है, जज जो है वो कानून के बारे में अच्छा खासा पढ़ा हुआ है, उसे जनजातियों के बारे में भी पता है कि जनजातियाँ ये जो हैं वो किस प्रकार से प्रभावित हैं नए नए कानूनों से। तो यहाँ पे जज हो सकता है कि कुछ ऐसा निर्णय दे। अक्सर यहाँ पे जज जो होते हैं वो निर्णय देते हैं जिसमें कहा जाता है, जिला जजों के द्वारा कहा जाता है कि आप ऊपर के कोर्ट में जाके अप्लाई करिए। इन जनजातियों को सलाह दिया जाता है अगर ऐसे मामले वहाँ पे फंसते हैं। लेकिन देखिए ये जनजातियाँ जो कि सिर्फ अपने मूल साधनों पे ही डिपेंडेंट हैं, अब इस जंगल से निकल के चेन्नई तक जाएं और वहाँ पे हाई कोर्ट में अप्लाई करें, ये उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो हमें इनसे भी बचाना है इन लोगों को। इसके अलावा ध्यान रखिएगा जो भी छोटे-छोटे समूह बन गए हैं जो इस प्रकार की चीज़ें करते हैं कि सेक्सुअल ऑफेंस से बचाना या फिर जो भी अगर प्रभावित होता है ऐसे चीज़ों से, यानी कि 18 साल से कम समय में अगर उनके साथ कोई सेक्सुअल ऑफेंस होता है, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वहाँ पे काम करते हैं ऐसे चीज़ों के लिए कि उन महिलाओं की सुरक्षा या फिर बच्चों की सुरक्षा के लिए। तो इनका काफ़ी दबाव होता है, जज हो या फिर देखिए उस एरिया का डीएम हो, एसपी हो, इन सभी के ऊपर काफ़ी दबाव होता है। जबकि इन लोगों को पता है कि वो जनजातियाँ काफ़ी प्रिमिटिव हैं और इनसे उनका कोई लेना देना नहीं, वो कभी स्कूल नहीं गए हैं, तो वो सब वो लोग इन चीज़ों को क्यों मानेंगे? ओके, उनके यहाँ सदियों से चली आ रही हैं। toda जनजातियों में देखिए सदियों से प्रथा चलती आ रही है कि एक ही लड़की अगर किसी घर में विवाह हो रहा है उसका, तो अगर उस लड़के के तीन भाई हैं, चार भाई हैं, तो उन चारों भाइयों से विवाह होता था। लेकिन अभी फ़िलहाल ये चीज़ें नहीं हो रही हैं, क्योंकि देखिए सेक्सुअल सेक्स रेशियो जो कहते हैं वो काफ़ी डैमेज हो गया था toda जनजाति का, तो उन्होंने अभी फ़िलहाल इस चीज़ को रोक दिया है। तो देखिए चीज़ों को सीखने में और समझने में थोड़ा समय लगेगा, वो भी बदलेंगे खुद को, लेकिन समय के साथ हमारे जैसे नहीं बदलेंगे, वो अपने हिसाब से बदलेंगे और हमें उन उनके ऊपर अपने कानून थोपने नहीं चाहिए। ये काफ़ी समस्या उत्पन्न कर सकता है। फिलहाल देखिए बहुत सारे लोग हैं जो इसको रोकने का भी प्रयास कर रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल कानून बन गया है और कानून जो है पूरे इंडिया में पूरे तरीके से लागू है, तो यहाँ पे समस्या हो रही है आम जन के लिए। सो अभी के लिए इतना ही। अभी फ़िलहाल देखिए toda जनजातियों के बारे में ध्यान रखिएगा आप कि ये कहाँ पे में पाए जाते हैं, और ये जो POCSO का मैटर है ये भी ध्यान रखिएगा। मेंस में आपके लिए काफ़ी खासकर इम्पोर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा देखिए प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों जगह पे इस चीज़ को डिस्कस किया जाना चाहिए। यहाँ पे आपको इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है कि इस प्रकार की जो घटनाएँ होती हैं उससे हम किस प्रकार से निजात पा सकते हैं। ओके, सो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा ये चीज़ डिस्कस करना। फिलहाल इतना ही, थैंक यू.